हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? आई होप आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज मैं जिस मेडिसिन का इस्तेमाल करने जा रहा हूँ, यानी जिसका मैं रिव्यू कर रहा हूँ, वह एक स्किन में लगाने वाली मेडिसिन है। इसे झाइयों के इस्तेमाल के लिए उपयोग किया जाता है, जिसे मिलाज़मा भी कहते हैं। फ्रेंड्स, रिव्यू को करूँ स्टार्ट। इसके पहले करूँगा आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोस आपको नोटिफिकेशंस के रूप में मिल जाएं और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। आइए रिव्यू को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, जिस मेडिसिन का मैं रिव्यू कर रहा हूं आज, उसका ब्रांड नेम है Skinlite क्रीम। यह क्रीम मार्केट पर बहुत ही पॉपुलर है, हर मेडिकल शॉप पर यह उपलब्ध है एवं लोगों के द्वारा काउंटर से ख़रीद कर इस मेडिसिन को बहुत इस्तेमाल किया जाता है। यह बहुत पॉपुलर मेडिसिन है। त्वचा को गोरा रंग प्रदान करने के लिए जनरली लोग इसे इस्तेमाल करते हैं। यह कोई कॉस्मेटिक प्रोडक्ट तो नहीं है, परंतु लोग इसे कॉस्मेटिक प्रोडक्ट की तरह भी इस्तेमाल करते हैं, जो कि हानिकारक है। मेडिसिन से संबंधित सारे डिटेल मैं आपसे इस वीडियो में शेयर करूंगा, इसलिए आप बिल्कुल भी इसे स्किप ना करें एवं पूरा वीडियो को देखें। फ्रेंड्स, ब्रांड नेम की अगर बात करें तो Skinlite क्रीम है, इसे जायडस कैडिला के द्वारा बनाया जाता है। अब बात करते हैं इस क्रीम के कंपोजिशन के बारे में, तो इसमें hydroquinone two percent by weight होता है, mometasone zero point one percent by weight होता है और tretinoin zero point zero two five percent by weight की मात्रा में पाया जाता है। अब बात करते हैं इस मेडिसिन के प्राइमरी यूज की, तो जैसा मैंने पहले आपको बताया, यह मेडिसिन मेलाज्मा के केस में इस्तेमाल की जाती है, यानी झाइयों के केस में इस मेडिसिन को इस्तेमाल किया जाता है। त्वचा में गहरे दाग का बनना, झाइयों का बनना, अधिक उम्र के कारण झुर्रियों का बनना, इन सारी स्थितियों में यह मेडिसिन हेल्पफुल है। बात करते हैं इस मेडिसिन के जो कंटेंट है, यह स्तनपान के दौरान खतरनाक होते हैं, इसलिए स्तनपान कराने के दौरान इस मेडिसिन का इस्तेमाल करने से बचना चाहिए। अब बात करते हैं इस मेडिसिन के एमआरपी की, तो फ्रेंड्स 20 ग्राम का एक ट्यूब होता है जो एक सौ अंठानवे रुपये का मार्केट में उपलब्ध है। विभिन्न प्रकार के फार्मा ऐप जैसे वन एम जी एवं नेटमेड इत्यादि के द्वारा यह मेडिसिन कम कीमत पर भी उपलब्ध हो जाती है। अतः आप ऑनलाइन परचेस करने के लिए उन मेडिसिन, उन कंपनी या उन ऐप से भी कांटेक्ट कर सकते हैं।
अब बात करते हैं, अगर यह टेबलेट आपको न मिले तो इनके लिए क्या वैकल्पिक ब्रांड हैं जो मार्केट में उपलब्ध हैं, तो जिसमें है मेला केयर क्रीम जिसे अजंता फार्मा लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, कॉस्मेलाइट क्रीम जिसे ओकनेट हेल्थ केयर प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, मेल बेस्ट क्रीम जिसे मैनकाइंड फार्मा लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, नो स्कार्स क्रीम जिसे टॉर्क फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, एवं मेट लाइट क्रीम जिसे मैक्लियोड्स फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं Skinlite क्रीम के प्रमुख इस्तेमाल के बारे में। तो जैसा मैंने पहले आपको बताया, त्वचा के मेलाज्मा यानी त्वचा पर गहरे भूरे एवं काले रंग के दाग के इस्तेमाल के इलाज के इस्तेमाल किया जाता है। इसके अतिरिक्त झुर्रियों से बचने के लिए इस मेडिसिन को स्किन टोनर के रूप में भी इस्तेमाल करते हैं। इसके अतिरिक्त किसी भी प्रकार का घाव या काले दाग होने पर भी इस मेडिसिन का इस्तेमाल करने की सिफारिश की जाती है। अब बात करते हैं Skinlite क्रीम के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, Skinlite का side effect application site reaction यानी जहाँ पर आप लगाते हैं वहाँ पर यह मेडिसिन रिएक्ट करती है, बर्निंग की स्थिति पैदा करती है, जलन पैदा करती है, खुजली और त्वचा का लाल लाल हो जाना, ऐसी स्थिति को यह मेडिसिन साइड इफ़ेक्ट के रूप में प्रकट करती है। अब बात करते हैं इस इस्तेमाल, इस क्रीम का इस्तेमाल कैसे करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, यह दवाई केवल बाहरी इस्तेमाल के लिए है। इसे डॉक्टर के द्वारा बताई गई खुराक एवं अवधि के अनुसार इस्तेमाल करना चाहिए। इस्तेमाल करने के पहले लेबल की जांच करना चाहिए, प्रभावित हिस्से को साफ करना चाहिए और सूखने के बाद ही वहाँ पर क्रीम लगाना चाहिए। लगाने के पश्चात अपने हाथों को धो लेना चाहिए और अगर प्रभावित हिस्सा हाथ पर ही है तो हाथ को नहीं धोना चाहिए। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं Skinlite क्रीम कैसे काम करता है। फ्रेंड्स, Skinlite क्रीम तीन मेडिसिन का कॉम्बिनेशन है, हाइड्रोक्विनोन, मोमिटाजोन और ट्रेटिनोइन, जिसमें से इलाजमा के, मेलाज्मा के ट्रीटमेंट के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, यानी स्किन के डार्क स्पॉट के लिए। हाइड्रोक्विनोन एक स्किन लाइटनिंग मेडिसिन है जो स्किन में होने वाले गहरेपन को, दागों को कम करता है। यह स्किन के पिगमेंट, पिगमेंट, पिगमेंट यानी कि जो मेलेनिन पिगमेंट, पिगमेंट होता है उसकी मात्रा को कम करता है, जिसके कारण स्किन की डार्कनिंग कम हो जाती है। इसका इफ़ेक्ट रिवर्सिबल रहता है, यानी मेडिसिन आप जब तक लगाएंगे तब तक वह आपको गोरापन प्रदान करेगा, परंतु स्किन का मेडिसिन का प्रभाव हट हटते ही वह नॉर्मल स्थिति में आ जाती है। मोमिटाजोन एक स्टेरॉइड है जो कुछ केमिकल मैसेंजर्स को बनने से रोकता है, जिसके कारण यह आपकी डार्क स्किन को रेड करता है, स्वेलन करता है और इची कंडीशन उत्पन्न होने से रोकता है। यानी इसके द्वारा जो रोके गए केमिकल होते हैं जैसे प्रोस्टाग्लैंडिन, इन ये क्या करते हैं, स्किन को लाल करते हैं, सूजन उत्पन्न करते हैं एवं इची करते हैं। इन सारी स्थितियों को रोकने में यह मदद करता है। ट्रेटिनोइन एक विटामिन ए का फॉर्म है जो स्किन को रिन्यू करने का काम करता है। अब बात करते हैं Skinlite क्रीम के लिए विशेषज्ञों की क्या सलाह है। तो फ्रेंड्स, Skinlite क्रीम का इस्तेमाल हल्के या मध्यम मेलाज्मा के कम समय वाले इस्तेमाल के रूप में किया जाता है। यह स्कार मार्क को रिड्यूस करता है। इसके बाद यह ब्लेमिशेस को कम करता है और डार्क सर्कल आँख के नीचे जो हो जाते हैं उन उसके इलाज में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। कई लोगों में जैसे अधिक पढ़ने के कारण, अधिक उम्र के कारण, अधिक मानसिक तनाव के कारण आँखों के नीचे काले काले डार्क सर्कल हो जाते हैं। इसे ठीक करने में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। यह सनस्क्रीन वगैरह के साथ इसको इस्तेमाल करना चाहिए। मेडिसिन लगाने के बाद धूप में नहीं निकलना चाहिए। मेडिसिन को लगाने के बाद मेडिसिन को लगाने के बाद हल्के हाथ से मालिश करना चाहिए। यह मेडिसिन बहुत जल्दी ही फुल्ली यानी पूर्ण रूप से एब्जॉर्ब हो जाती है। दिन भर में केवल एक बार लगाना चाहिए, वह भी केवल रात के समय। इसका जो प्रभाव होता है वह धीरे धीरे करके आता है। बहुत जल्दी प्रभाव लाने की कोशिश नहीं करना चाहिए। इसके प्रभाव आने में लगभग दो सप्ताह का समय लग जाता है और दो से तीन महीने तक रेगुलर इस्तेमाल करने के बाद इसके जो प्रभाव होते हैं वो पूर्ण रूप से दिखने लगते हैं। अगर आपकी स्किन का कोई भी हिस्सा कटा हो, जिससे ब्लीडिंग हो रही हो, फट गया हो, रप्चर हो, घाव हो या कुछ ऐसी भी स्थिति हो, तो उस स्थान पर मेडिसिन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इसके साथ साथ अगर आपको किसी भी प्रकार का इरिटेशन हो रहा हो, कोई एलर्जिक रिएक्शन हो रहे हो, तो मेडिसिन यानी इस क्रीम का इस्तेमाल तुरंत बंद कर देना चाहिए एवं अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। अगर आप ऐसा महसूस करते हैं कि छः से आठ सप्ताह तक लगातार मेडिसिन का इस्तेमाल करने के बाद भी कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, तो अपने डॉक्टर से आपको कंसल्ट अवश्य करना चाहिए। अब बात करते हैं Skinlite क्रीम से संबंधित चेतावनियों के बारे में। शराब के साथ इसके इंटरेक्शन की अधिक जानकारी प्राप्त नहीं है। गर्भावस्था के दौरान इस्तेमाल करने के लिए लाभ एवं जोखिम की तुलना करना चाहिए। जनरली यह मेडिसिन असुरक्षित होती है गर्भावस्था के दौरान।
स्तनपान के दौरान इसका इस्तेमाल करना असुरक्षित है। अध्ययनों से पता चला है कि दवा से बच्चे को नुकसान हो सकता है। अगर माँ इस दवा को ले रही है तो बच्चे को स्तनपान नहीं कराना चाहिए। ड्राइविंग मोड की अगर बात करें तो इसके प्रभाव की जानकारी उपलब्ध नहीं है। किडनी एवं लीवर से संबंधित मरीजों को इस मेडिसिन के इस्तेमाल बहुत सावधानीपूर्वक करना चाहिए। अब बात करते हैं यदि Skinlite का उपयोग कैसे किया जाए। फ्रेंड्स, डॉक्टर द्वारा निर्देशों का पालन करना चाहिए। संभावित या प्रभावित क्षेत्रों को कवर करने के लिए दवा के पर्याप्त और मात्रा में इस्तेमाल करना चाहिए। Skinlite को आमतौर पर त्वचा के प्रभावित क्षेत्र में दिन में, रात्रि में ही लगाया जाता है। यदि निर्धारित समय से यह मेडिसिन अधिक हो जाती है तो आपको त्वचा का पतला होना और कमज़ोर होना की स्थिति उत्पन्न होती है एवं अन्य गंभीर दुष्प्रभाव दुष्प्रभाव हो सकते हैं। यदि अपने लक्षणों की गंभीरता का सामना कर रहे हैं तो पुनर्मूल्यांकन के लिए चिकित्सक से परामर्श अवश्य करें। फ्रेंड्स, एक चीज़ और कहना चाहता हूँ कि दवाओं से संबंधित यह विवरण सिर्फ आपकी जानकारी के लिए है। किसी भी दवा का सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। सेल्फ मेडिकेशन ना करें, यह हार्मफुल हो सकता है। फ्रेंड्स, यह था एक छोटा सा review cream Skinlite cream के ऊपर। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, चैनल प्रमोट करने में प्लीज़ हेल्प करें। इससे जुड़े किसी प्रकार के एक्सपीरियंस आपको हों तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। बहुत जल्दी किसी अन्य टॉपिक के साथ आपसे फिर मिलूँगा। तब तक के लिए गुड बाय। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।